नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आज के कन्या राशि के दिन के राशिफल की, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 3 जून 2022 शुक्रवार का दिन है और ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष आज चतुर्थी तिथि और नक्षत्र है पुनर्वसु। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर ग्यारह बजकर सैंतीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह पाँच बजकर तेईस मिनट पे और चंद्रमा की स्थिति रहने वाली है। आज के दिन सुबह नौ बजकर संतावन मिनट तक रहेंगे मिथुन राशि पे, इसके बाद कर्क राशि में गोचर कर जाएंगे, यानी कि आपके दसम भाव से आपके लाभ भाव पे गोचर चंद्रमा का हो जाएगा। आज का जो अशुभ समय होगा वह तकरीबन होगा सुबह नौ बजकर उनतीस मिनट से लेकर सुबह दस बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के कन्या राशि के दैनिक राशिफल की, और यह प्रोडक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। कन्या राशि के जातकों, आज इतिहास बदलेगा, क्योंकि आज के दिन बहुत विशेष परिवर्तन देखने को मिलेगा, विशेष लाभ देखने को मिलेगा। करियर की जो चिंताएं थी व्यर्थ में वो दूर होंगी और करियर में आपको प्रमोशन के रूप में इतिहास बदलेगा। कन्या राशि के जातकों, आज आपको पद प्रतिष्ठा मान सम्मान की प्राप्ति होगी। करियर में आज आपको एक नई जॉब लगने की संभावना बन रही है। आप नौकरी के लिए काफ़ी प्रयासरत थे और काफ़ी मेहनत और परिश्रम कर रहे थे, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर हो या फिर सरकारी क्षेत्र हो। तो कन्या राशि के जातकों, आज इतिहास बदलेगा, नई जॉब लगेगी। साथ ही आपके जो उच्चाधिकारी हैं आज आपके कार्य क्षेत्र में आपकी प्रशंसा कर सकते हैं। आज आपको मेहनत से ज़्यादा कामयाबी मिलेगी। आज आप अपने दम पर आज आप कामयाबी हासिल करते नजर आएंगे। इसलिए कहा कि आज इतिहास बदलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा आज मेहनत करने की ज़रूरत है और अभी चूँकि कंपटीशन का ज़माना है तो स्टूडेंट के लिए भी आज चूँकि मेहनत और परिश्रम करना होगा। आज आपको किसी विशेष इंटरव्यू देने की ज़रूरत पड़ सकती है, या फिर आज आप कंपटीशन और प्रतियोगी परीक्षा में भाग ले सकते हैं, या फिर आज आपको कोई महत्वपूर्ण रिजल्ट आने का इंतज़ार जो बेसब्री से कर रहे थे तो कन्या राशि के वो इंतज़ार खत्म होगा और आज रिजल्ट आएगा, यानी कि जो आपने एग्जाम दे रखे थे पहले उसका रिजल्ट आएगा। और आज व्यापार में धन लाभ के योग बन रहे हैं, आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी और आज के समय यानी कि काफ़ी अच्छा रहेगा। बैंक बैलेंस बढ़ता हुआ नजर आएगा और आज आपके करियर में बड़े अधिकारियों को सपोर्ट प्राप्त होगा, सहयोगियों को साथ प्राप्त होगा, जो आपके साथ काम करने वाले हैं कन्या राशि के उनका साथ मिलेगा, उनका सपोर्ट प्राप्त होगा। बड़ी कंपनी से ऑफर आ सकते हैं। साथ ही धन आने से आज आपको लाभ होगा और धन आने से आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। शेयर मार्केट के क्षेत्र में भी पैसे लगाने अगर आपने पहले लगाए थे तो लाभ होगा और आज आप लगाना चाहते हैं तब भी लाभ होगा। आज आपको काफ़ी फायदेमंद समय साबित हो सकते हैं। आज आप प्रयास जरूर करें, आज आपको लाभ होगा और आज आपको हर क्षेत्रों में लाभ होगा। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों में आज आपको परिवर्तन देखने को मिलेगा। मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा आज के दिन।
कन्या राशि को आज आपको रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। रुका हुआ धन प्राप्त काफ़ी प्रयासरत यानी कि आपको परिश्रम करने के बाद ही मिलेगा और ऋण कर्जों से मुक्ति पाएंगे। साथ ही साथ कोई महत्वपूर्ण डील के रूप में इतिहास बदलेगा। बिजनेस व्यापार में जो डील फाइनल होगी ये आपके लिए बहुत ही सफलता आपको दिलाएगी, कई प्रकार की कामयाबी आपको दिलाएगी। कन्या राशि को आज आपको भागदौड़ ज़्यादा करनी पड़ेगी, लेकिन परिश्रम के साथ साथ मेहनत करेंगे तो लाभ होगा। कई क्षेत्रों से आपको विशेष सफलताएं प्राप्त होंगी। अच्छे कार्यों के लिए जाने जाएंगे और महत्वपूर्ण सफलताएं आज कदम चूमेंगी। जो कार्य आपके अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उनमें विशेष लाभ होगा और अच्छे कार्यों के लिए जाने जाएंगे। धन की स्थिति मजबूत रहेगी, व्यापार की स्थिति मजबूत रहेगी आज के दिन। और आज बैंक बैलेंस तो बढ़ेगा, लेकिन बैंक से आज आपको लोन वगैरह भी मंजूर हो सकते हैं, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति और वित्तीय मामले में सुधार देखने को मिलेगा। पार्टनर में काम करते हैं तो आज कन्या राशि को विशेष रहेगा। आज चूंकि शुक्रवार का दिन है, इसलिए माता लक्ष्मी जी को लौंग इलायची आप जरूर अर्पित कर दें। अगर आपके जीवन में, वैवाहिक जीवन में कोई खटपट चल रही है, वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं है, तो आप माता लक्ष्मी को शुक्रवार के दिन दो लौंग दो इलायची अर्पित कर दें और अगले दिन इसे एक लौंग एक इलायची एक एक करके पति पत्नी खा लें तो आपस में प्रेम बढ़ता है। तो दोस्तों, शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी की पूजा आराधना करके ही दिन की शुरुआत करेंगे तो कन्या राशि को आपको विशेष लाभ होगा। कन्या राशि को निश्चित तौर पर आज के दिन विशेष रहेगा। आज आपको अपने घर परिवार के लिए ज़्यादा से ज़्यादा समय देने की ज़रूरत पड़ेगी। बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा। अच्छे कार्यों को ले जाने जाएगा। कुछ महत्वपूर्ण परिवर्तन होगा। आज आपके घर में शुभ मंगल कार्य, धार्मिक कार्यक्रम हो सकते हैं और आज आपके घर में यानी कि शुभ मांगलिक कार्य, शादी विवाह का आयोजन होगा। धर्म कर्म के काम पर आज खर्च करते नजर आएंगे। धार्मिक कार्यों पर आपकी रुचि भी बढ़ेगी। कन्या राशि को माता पिता के स्वास्थ्य में धीरे धीरे सुधार होगा। पिताजी के सहयोग से अधिक से अधिक धन लाभ की प्राप्ति होगी। हालांकि आपके कार्य क्षेत्र में उनका सहयोग प्राप्त होता हुआ नजर आएगा। आज आपके जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो ज़बरदस्त रहेगा और आज कॉन्फिडेंस लेवल और अपने यानी कि धैर्य और साहस के दम पर कुछ महत्वपूर्ण सफलताएं प्राप्त करेंगे। पारिवारिक जीवन में जो बहुत तनाव आपको महसूस पहले था वो अब खत्म होगा। और आज लव लाइफ की अगर बात करें तो लव लाइफ अच्छा रहेगा। अपोजिट जेंडर को प्रपोज करना चाहते हैं तो थोड़ा सा आप रुक जाइए, क्योंकि आपका लव लाइफ बहुत ही अच्छा रहेगा और यहाँ पर एक दूसरे के साथ अच्छी बातें करते नजर आएंगे। चीज़ें बेहतर होंगी और समझने की कोशिश करेंगे। आपका मन शांत महसूस करेंगे और इसमें आपका जो यानी कि सोच आपकी जो होगी बहुत ही अच्छी रहने वाली है। जीवन साथी से आपको आज संतान के रूप में इतिहास बदलेगा, क्योंकि संतान की चाहत पूरी होगी और आज आपको सुकून मिलेगा, बहुत ही ज़्यादा सुकून मिलेगा, मन को शांति मिलेगी आज के दिन। वैवाहिक जीवन में तनाव खत्म होगा और संतान के रूप में आज इतिहास बदलेगा और जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा। वैवाहिक जीवन काफ़ी उत्तम रहने वाला है। वैवाहिक जीवन में जो व्यर्थ की चिंताएं थी वो चीज़ें दूर होंगी और एक दूसरे का साथ मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा। आज आपको अपने जीवन साथी से धन लाभ की प्राप्ति होगी। एक दूसरे के कार्य क्षेत्रों में सहयोग दे सकते हैं और आज आपको उनके मदद से आज आपको कामयाबी भी प्राप्त होगी। आज आपको कोर्ट कचहरी के मामलों में भी राहत मिलेगी, साथ ही साथ प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी। लव लाइफ बहुत अच्छी रहने वाली है। कन्या राशि का तो लव पार्टनर कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ काफ़ी अच्छा वक्त बिताने का मौका मिलेगा।
चीज़ें बेहतर हो रही है, महत्वपूर्ण सफलताएं मिलेंगी, महत्वपूर्ण आपको लाभ देखने को मिलेंगे, कुछ अच्छे कार्यों के लिए जाने जाएंगे। जो कार्य अभी तक अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उनमें विशेष लाभ होगा, यानी कि बहुत ही अच्छी स्थिति रहने वाली है आज के दिन। आज आपको हर संभव जो प्रयास करेंगे आज उसमें सफलताएं प्राप्त होंगी। कन्या राशि को आज आपको भागदौड़ करनी पड़ेगी। आज विदेश की यात्राएं भी जानी पड़ सकती है। आज आपको यात्रा के योग बन रहे हैं। हालांकि कीमती चीज़ की देखरेख जरूर करें, कोई कीमती चीज़ खो ना जाए, चोरी ना हो जाए, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। आज आपको मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा, बड़े भाई बहनों को सहयोग प्राप्त होगा, मान सम्मान में वृद्धि होगी। दस बजे के बाद आपको जॉब में या फिर आपको बिजनेस व्यापार में कोई महत्वपूर्ण सफलताएं प्राप्त होंगी। इसीलिए कहा कि आज इतिहास बदलेगा, कई क्षेत्रों में आपको परिवर्तन देखने को मिलेगा और ये परिवर्तन आपके लिए लाभप्रद रहेंगे। हालांकि नौकरी में स्थानांतरण के योग बनेंगे, एक जगह से दूसरी जगह भी जा सकते हैं। और यहाँ पर स्टूडेंट के लिए बात करें तो देखिए, चूँकि कंपटीशन का ज़माना है तो अभी आपको अपनी पढ़ाई लिखाई पर पूरी तरह से फोकस करना होगा, क्योंकि बड़े संस्था में आप दाखिला लेना चाहते हैं। हालांकि इस समय आप कुछ आराम भी फरमा रहे हैं, दोस्तों के साथ घूमने फिरने में भी मन लगा रहे हैं, तो आपको अपने का, कार्यों पर शिक्षा के क्षेत्र में ध्यान देने की ज़रूरत होगी। इंटरव्यू वगैरह में आपको ध्यान देना होगा। साथ ही स्वास्थ्य की बात की जाए तो स्वास्थ्य आपका बेहतर होगा, स्वास्थ्य संबंधी परेशानियाँ दूर होंगी, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, क्योंकि चंद्रमा आपके शुभ भाव पे गोचर कर रहे हैं, तो स्वास्थ्य और मन मस्तिष्क सब कुछ बेहतर होगा। सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ेंगे। घर परिवार में और समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होगी, समाज में आपकी प्रतिष्ठा और लोकप्रियता बढ़ेगी। राजनीतिक क्षेत्रों में लाभ होगा, बड़े यानी कि बड़ी जिम्मेदारियां घर परिवार के लिए हो सकती है। कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें खरीद सकते हैं घर परिवार के लिए, गाड़ी वाहन की खरीदारी, जमीन प्रॉपर्टी खरीदारी कर सकते हैं। तो दोस्तों कन्या राशि को आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर हरा और भाग्य साथ निभा रहा आपका तकरीबन यानी कि नाइन्टी टू परसेंट। तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इसे शेयर करिएगा। जय शनिदेव।